नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक टॉर्च को रिपेयरिंग करके, इसको विदेशी टॉर्च के नाम से भी हम लोग जानते हैं और ये चाइनीज टॉर्च के नाम से भी जानते हैं, बिल्कुल हावला वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले इसको हम मॉडल नंबर आपको बता दें, ब्राइट लाइट सीरीज का ये लाइट है, 24 एनर्जी ई एन नब्बे पचास मॉडल नंबर ये लाइट। इसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है कि इसको आप एक दिन चार्ज में लगाइए या दो घंटा लगाइए, पाँच दिन तक भी चार्ज में लगाइएगा फिर भी ये वर्क नहीं कर रहा है। तो इसको आज हम ओपन करेंगे और आपको एक एक पॉइंट समझाकर बताएंगे कि क्या प्रॉब्लम इसमें आती है जो इस प्रकार का प्रॉब्लम चली है। तो इसको खोलने के लिए यहाँ पे देखिएगा आपको दो स्क्रू देखने को मिल जाएगा। इस दो स्क्रू को आप खोलिएगा, ये मोबाइल की चार्जर से डायरेक्ट यहाँ पे चार्ज होती है, इसमें आपको दूसरा चार्जर कोई भी नहीं लगेगा। मोबाइल की एल डी पैंतीस सौ इसमें चार्जर लगती है। उसके बाद इसको बैक वाला जो ढक्कन है इसको भी आप खोल दीजिएगा। यहाँ से जो ये ढक्कन है इस ढक्कन को पूरी तरह यहाँ से खोल देना है। उसके बाद इसका जो आगे वाला मुंह है इसको भी आप खोल दीजिएगा। ये दोनों तरफ खोलने के बाद में इसमें आपको दो स्क्रू देखने को मिलेगा। स्क्रू ड्राइवर से इसको बहुत आसानी से आप खोल सकते हो। तो चलिए इसको हम फटाफट खोल देते हैं। जब दोनों स्क्रू को यहाँ से आप ओपन कर दीजिएगा तो इस ढक्कन को आहिस्ते से उठाइएगा तो बहुत आसानी से ये ढक्कन निकल जाती है। इस ढक्कन में आपको कुछ देखने को नहीं मिलेगा। जो भी है एक ढक्कन में ये दो बैटरी लगाया हुआ है और एक छोटा सा यहाँ पे चार्जिंग प्रोटेक्शन के लिए और एलईडी कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे एक बोर्ड लगाया हुआ है। अब चलिए इसको हम बैटरी को पहले चेक करेंगे कि इसको हम इतना देर चार्ज किए हुए हैं फिर भी ये चार्ज हुआ है कि नहीं हुआ है, इसको हम पहले चेक करेंगे। चलिए अभी थोड़ा हम जूम कर देते हैं यहाँ पे। तो इस बैटरी को चेक करने के लिए हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को डीसी बीस वोल्ट की रेंज पे यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे और इसके जस्ट बगल में हम यहाँ पे मल्टीमीटर को रख दे रहे हैं। और यहाँ पे आपको एक माइनस की पॉइंट मिलेगा और एक प्लस की पॉइंट मिलेगा। तो माइनस प्लस की पॉइंट पे हम इसको यहाँ पे लगाकर इस प्रो को देखेंगे तो एक दशमलव छः तीन देख सकते हो, एक दशमलव छः तीन चार के करीब ये करंट आउटपुट कर रहा है, यानी बैटरी पूरी तरह डिस्चार्ज है, इस चलते ये काम नहीं कर रहा है। अब चलिए इसको हम चार्ज में लगाकर देखते हैं कि इसको जब चार्ज में लगा रहे हैं तो यहाँ पे करंट ज़्यादा आएगा तभी तो ये बैटरी चार्ज होगी। मोबाइल की चार्जर से जो एल डी पैंतीस सौ पिन होता है उसी पिन को आप इसमें लगाइएगा, वही पिन इसमें लगता है। अभी सी टाइप इसमें लॉन्च नहीं हुआ है। उसके बाद चलिए इसको हम चेक करके अब देखते हैं कि बैटरी में ज़्यादा करंट आउटपुट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। यहाँ पे लगा तो थोड़ा ज़्यादा इसमें करंट आउटपुट कर रहा है, लेकिन ये कितना देर चार्ज में रखे रहिएगा फिर भी आपको जब चार्ज में से निकालिएगा तो उतना ही करंट चलाएगा, उससे ज़्यादा इसमें करंट नहीं बढ़ रहा है। अब इतना तो चेक कर ली। अब हमको क्या करना है, बैटरी की ये किसी भी पॉइंट से वायर को छोड़ा देना है। उसके बाद इसमें हम चार्जिंग आउटपुट करंट चेक करेंगे। तो यहाँ पे चलिए हम फिलहाल माइनस की वायर को छोड़ा देते हैं। यहाँ पे बैटरी की माइनस वाला वायर को हम यहाँ से छोड़ा दिए। अब चलिए इसका आउटपुट वोल्टेज हम देखते हैं कि बैटरी में करंट कितना आउटपुट कर रहा है।
तो मल्टीमीटर में आप देखिएगा कि यहाँ पे कितना वोल्ट करंट आउटपुट कर रहा है, पाँच दशमलव सात नौ, यानी चार्जर मेरा करंट जितना आउटपुट करता है उतना करंट ये बैटरी के पास पहुंचा रहा है और ये बैटरी चार्ज नहीं हो रही है और काम भी नहीं कर रहा है। तो इसको चेक करने के लिए पहले इस बैटरी को हम यहाँ से निकालेंगे। तो बैटरी का दोनों वायर यहाँ से हम इसको छुड़ा देंगे। बैटरी के दोनों वायर छुड़ाने के बाद में इस बैटरी को आप बाहर निकालिएगा तो इसमें आपको दो बैटरी देखने को मिल जाएगा। तो एक एक बैटरी को आपको चेक करना है। तो यहाँ पे जैसे हम इसको ओपन कर रहे हैं, स्टिकर लगाया हुआ था, इसको हम यहाँ से उधार दिए। अब इसको बैटरी को हम यहाँ से चेक करेंगे कि ये कितना वोल्ट करंट इसमें आउटपुट आ रही है। तो यहाँ मल्टीमीटर से हम इसको चलिए चेक कर लेते हैं। तो वहीं एक सात आठ के करीब ये करंट आउटपुट कर रहा है। अब इस बैटरी को जब हम कितना ही देर चार्ज कर रहे हैं तो ये ठीक नहीं हो रही, तो यानी ये बैटरी खराब हो गया है। अगर इसको ज़्यादा देर चेक करना है तो एक दूसरे चार्जर से, जैसे कटे हुए मोबाइल की चार्जर से इसको डायरेक्ट जोड़कर हम इसको चेक कर लेंगे कि ये चार्ज हो रही है कि नहीं हो रही है। अगर ये चार्ज नहीं होगी तो चलिए हम दूसरा यहाँ पे एक बैटरी जोड़कर देखते हैं जो लिथियम में बैटरी होगा। तो ये मेरे पास पुराना एक बैटरी है, इस बैटरी को इसमें हम जोड़कर देख लेते हैं कि ये लाइट वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। इसको जोड़ने के बाद हमको मालूम चल जाएगा कि बैटरी खराब है या ये लाइट खराब है। तो इस बैटरी को यहाँ पे हमने जोड़ दिया। जोड़ने के बाद में अब यहाँ से हम चार्जर को निकालते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिखाइएगा कि ये बिल्कुल सही से वर्क कर रहा है। देख सकते हो दोस्तों, ये लाइट वर्क बिल्कुल कर रहा है। तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम इस सब लाइट में आता है तो आप डायरेक्ट बैटरी को चेंज कर सकते हो या बैटरी को चेक कर सकते हो कि कहीं से वायर इसका टूटा हुआ तो नहीं है। तो इस बैटरी में कहीं से भी कोई भी वायर टूटा हुआ नजर नहीं आ रही है, बिल्कुल सही वायर है। और इसको कितना ही देर चार्ज करने के बाद भी ये जब चार्ज नहीं हो पा रही है तो बैटरी आप डायरेक्टली चेंज कर लीजिएगा तो ये लाइट वर्क करने लगेगा। तो दोस्तों इस प्रकार का लाइट आपके पास है तो बहुत आसानी से इस तरह आप चेक करके इसका रिपेयरिंग कर सकते हो। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।